असलाम वालों नाजरीन मैं आपकी शेफ एसन जी आज हम बनाने जा रहे हैं कच्चे गोश्ट की बिरियानी मुझसे अकसर लोगों ने पूछा कि हम बनाते हैं इसमें अरोमा नहीं आता टेस्ट अच्छा होता है लेकिन खुश्बू जब हम देख ची खोलते हैं तो जैसे बिरियानी की खुश्बू आती है ऐसे खुश्बू नहीं आती तो मैंने इस पर जो तजरुबा किया बहुत सक पर चलें हम चलते हैं इंगिरेंस की तरफ जी नाजरीन हम बना रहे हैं कच्छे गोष्ट की बिरियानी तो हमने ली है चिकन एक किलो और इसे मैंने आदा किलो दही मेरिनेट करके तक्रीबन दस मिनट पहले रखा था इसके अलावा हमने दो प्यास ली है मीडियम साइज की जो मैंने ब्राउन कर ली है और इसमें से मैं आदी अभी डालूंगी आदी जब हम दम देंगे तब ही समाल होगी है इसके अलावा यह हरदनिया है पौदिना और हरी मिर्च यह हरी मिर्च जो हरी मिर्च है वो खासी स्पाइसी है तो यह तकरीबां डेल टेबल स्पून के मिर्च जो होने शर्फ के मिर्च का हरी मिर्च का एसाब यह नहीं के जाती कि Aww हो जाती है इसके अलावा लेमन जूस चार टेबिल स्पून है इसके अलावा यह साबुत करब मसाला है एक टी स्पून जीरा है दस काली मिट्चे हैं दो बड़ी लाइचियां छे छोटी लाइची और यह जह है आप लॉंग देख सकते हैं छे अदर लसन अदरक हम इस्तमाल क बहर कर आप इसे दो टेबिल स्पून भी ले सकते हैं लेविल लेकिन हम टी स्पून इसके अलावा आप हम नॉर्मली जो अ बिर्यानी होती है उसमें नमाक मेर्च हल्दी धनिया इस्तमाल करते है लेकिन मैं इसमें यह बिर्यानी मसाला मैं बनाना चुकी हूँ मेरे चैनल तो यह दो टेबल इस्पून जाएगा भर कर दो इसे एक बहुत अच्छा सा अरोमा इसमें आएगा नॉर्मल नमक मिर्च के में वह आरोमा नहीं आता है जो आप बिर्यानी मसाला डालते हैं तो उसमें आता है और इस बिर्यानी मसाले में वैसे ही बहुत अच्छा अरोमा आता है इसके अलावा हम मीट टेंडराइजर यह आप देख सकते हैं मीट टेंडराइजर है और यह वन टी स्पून जाएगा लेकिन अभी नहीं जाएगा क्योंकि हम चिकन की बना रहे हैं यह ज इसको हम ओरनाइट मेरिनेट करके रखेंगे चिकन में बन रही है तो हम इसको मीट टेंडराइजर यह कच्छा पपीता आप जिस वत दम देने जाएं उस वत इसमाल करें वरना आपकी चिकन बिलकुल हल्वा हो जाएगी लेकिन अगर आप मतन में बना रहे हैं तो आप रा जाएगी टेंडराइजर अगर मतन है चिकन में तो वन टी स्पून भी इनफ है तो चलते हैं हम बाकिकी मेरिनेशन करते हैं दही हम डाल चुके हैं और यह देखिए लसन भर कर दो टी स्पून गया यह हमने इसमें इसमें डाल देनी है और इसमेरिनेट करके आप ओवर कर दो आएगा ना वर को अब हम यह मजी की चटपटी बिर्यानी होती है एक पाइसी और रूसरी घंडि होती है यह दूची होती है कि यही डिये बेस्ट चीजिए न प्रियों विर्यानी मजा नहीं आता बकिकी ही प्यासं हम जब धबडाप इसे दम देंगी तब इस्तेमाल होगी और भी चीजरें हम दम फिर जैसे नॉर्मल बिर्यानी में पड़ाएं हैं। राप्ते हैं टो की डालेंगे लेकन हम प्यास एक हैशे में अलम बुबकारगए यह मैने बाद में दुबारा बनाया है तो इसमें अलम भूकारे दॉल अगे मांधूते हैं लेकिन में इसमेंसे अलम बुखारे गँल कारशा अब दीना चाल कर डल हैं अब मैं इसको मेरिनेट करूंगी और इससे ओवरनाइट हम छोड़ देंगे और फिर इंशाल्ला कल सुभा इसको हम दम देंगे बहुत इजी पिरियानी है इसलिए आज से के इस वक हमें कोई कुकिंग नहीं करनी सिवाय इसके क्या मेरिनेट करके रख दें और फिर उसके बा चावल उबाले जाएंगे और इसको फिर हम दम देंगे बहुत मसेदार यमी सी होती है अगर आपको चखना है मैं आपको चखने के एक तरीका भी बता दूँ कि जब आप मेरिनेट कर लेते हैं तो अगर आप ऐसे ही चख सकते हैं कुछ लोग चख लेते हैं कच्छा गोश् आप किसी पैन पे डाल के और उसे थोड़ा सा कुक कर लें और फिर चख लें वैसे जो मेजर्मेंट मैं बतारी सिर्फ मिर्चों का हिसाथ है नमक भी हम अभी थोड़ा सा इसे चख कि क्योंकि बिर्यानी मसाले में नमक मौझूद है इसलिए इसमें मैं भी टेस्ट करती हू और फिर उसके बाद इसमें नमक चेक करती हूँ तो मझे जरूरत है के नहीं है यह हमारा मेरीनिट हो गया और अबना इसमें से इसको चख नहीं जे नाजीन मैंने से चखा मिर्चे तो बिल्कुल फर्स क्लास हैं लेकिन नमक काफी कम रहा है तो अब हम इसमें तीन और चार यह हमने चार टी स्पून इसमें नमक डाल दिया है जी नाजरीन मैंने इसमें नमक डाल के फिर दोबारा चख लिया और यह बिल्कुल पर्फेक्ट है इस वात अब सिर्फ एक आइटम रह गया और वो है यह मीट टेंडराइजर अगर मीट टेंडराइजर नहों तो आपको अच्छा पपीता भी डाल सकते हैं लेकिन हम चिकन में सुभा लगाएंगे जिसवत हम इसे दम देने जाएंगे यह बात हमेशा याद रखिए और आपकी चिकन हलवा हो जाएगी तो इन्शाल्ला मैं आ चावलों के प्रॉसस पे आ गए हैं एक किलो हमने चावल लिये हैं पांच यह आप यह सेख सकते हैं इसमें हरी मिर्चे हैं इसके अलावा यह साबुद गरम मसाला है एक बड़ी दालचीनी है दो तेस पात हैं चार लॉंगे हैं दो बादियान के फूल हैं दस बारा के यह काली मिर्चे हैं दो बड़ी लाइचियां हैं यह तकरीबन छे छोटी लाइची और एक टी स्पून यह जीरा है इसके अलावा हरधनिया पोदीना प्यास बिर्यानी एसंस नमक लेमन जूस दो टी स्पून मैंने लिया टेबिल स्पून लिया है और यह अगर आपका साबद लेमन भी डाल सकते हैं मेरे पास लेमन जूस मौझूद था तो मैं वह इससामाल करें हूं लेमन जूस चावलों में डालने से या सिरका डालने से जो इसका टेक्शी है चावलों को बहुत अच्छा सा एक तो ग्रो करता है मतलब लंबे होते हैं चावल और खिले-ख घी है घी हम दो तरह से डालते हैं एक हम गोश्ट में मिक्स कर देते हैं जो हमने मेरिनेट करके रखा है और दूसरा हम उपर से डालते हैं तो तकरीबन ये एक कप मेजरिंग कप जो होता है यानि 200 ग्राम का जो मेजरिंग कप होता है उतना घी इसमें जाता है बिर्यानी अग अगर आपके पास कोई हैल्थिशु हुए तो भी तेल को गरम करके फिर इस्तिमाल करें वैसे तो जो बिर्यानी होती है जो रिवाईती बिर्यानी यां बजार की खाते हैं और बहुत मज़े लेते हैं उसमें भी घी ही होता है और घी से इसका फ्लेवर डवलप होता है तो चल और लेमन जूस और ये नमक नमक हम एक कलो के हसाब से आठ चमबर डालेंगे ये मैं पहले भी अपने वीडियो में बता चुक्यों हूँ कि इसमें क्यों डबल कॉंटिटिरल दी है क्योंकि ये ड्रेन होता है तो फिर फिर एक्वल हो जाता है तो आठ टेबल स्पून एट हम ये वाला वन टी स्पून लेवल डालेंगे इसमें और जब दम देने लगेंगे तो फिर ये हरदनिया पोदीना और हमारा ये प्याज और घी जाएगा तो चलते हैं हम अप इसको चावालो बालते है जी नाजरीन अब हम सबसे पहले कच्छे गोश्ट की विर्यानी और दम देने जा रहे हैं तो हम सबसे पहले इसमें ये गोश्ट शामिल करेंगे अच्छा मैंने आपको बताया था कि हमने इसमें पहले मीट टंडराजर इसमाल रहीं किया हूँ और अब मैं इसमें एक चम्मच भी भरकर मीट टंडराजर डाल रहे हैं चिकन है फोरंगल जाती है इसलिए जादा की जरूवत नहीं होती सिर्फ एक टी स्पून मीट टंडर इसमें 6 टेबिल स्पून गी डाला है जो मैंने रात में नहीं डाला था और अब मैंने इसमें शामिल किया है यह देखे मैंने इसको एक तफ़ा इसने मीटन राजर डालके इसको अच्छे से मिक्स भी कर दिया ताके मीटन राजर सब जगा अच्छी तरह पहुंच जाए यह आप देख सकते हैं यह एक हमने इसकी लेयर बनाई है और उसके बाद हम हराधन या पुदीना और अब हम इसके उपर चावलों की लेयर लगाएंगे जी नाजरीन हमने इस पर चावलों की लेयर लगा दी जो पच्छा वहां हर अधनिया था वो सारा डाल दिया इसके अलावा हम घी डालेंगे और घी जो है हम 6 टेबल स्पून गोश्ट में डाल चुके हैं अब 6 टेबल स्पून तकरीबन हम इसके ऊपर से डाल देंगे छे जी नाजरीन इसके अलावा हमने इसमें फूट कलर मैं अश्वत आपको बताना भूल गई थी एक फूट कलर थोड़ा लेकिन इसमें बहुत जादा मक्ताव है फूट कलर मढ़ डालिये गां इसके अलावा अगर आपके पास अवेलेबल है यह हार्डन पास नहीं है लेकिन अगर यह आप डालें तो इससे बहुत अच्छा इसमें अरोमा आता है यह आप देख सकते हैं जाफरान है जिसे केसर भी कहते हैं यह मैंने दूद में भिगो के रख दिया था तकरीबन दो स्पून के करीब दूद है इसमें मैंने भिगो के रख था और अब मैं इसको इस पे एक साइट पे डाल रहे हैं इससे इसमें बहुत अच्छा अरोमा आता है इसके अलावा बिर्यानी एसंस मैंने आपको दिखाया था चंद पत्रें बो जाएगा इससे भी इसकी खुश्बू बढ़ जाएगी और अब मैं इस पे धक्कर लगाके और इसे दस मिनट के लिए तेज आँच पे रखूँगी क्योंकि नीचे हमारा गोश्ब बिल्कु कच्छा है इसलिए इसे हम दस मिनट के लिए तेज आँच पे रखेंगे ताके थोड़ी कोकिंग शुरू हो जाए और इसमें स्टीम बनना शुरू हो जाए और दस मिनट के अंदर ये चिकन बिल्कुल डन हो जाती है चिकन है इसल के बाद हम इसको जहें दम पे कर देंगे जी नाजरीन इसको मैंने दस मिनट के बाद आँच हल्की कर दी है अब आप इसको किसी तवे पे या आपके पास अगर वो जो जो स्टीमर जो दम देने की जाली आती है वो मौजूद तो आप उस पे किसी भी चीज पे रखके दम दे दें तकरीबन आप हम 20 मिनट के लिए इसको दुबारा हल्की आच पे रख रहे हैं एक मैं आपको टिप देती चलूं के जब आप चूला बंद कर दें चावलों का कोई से भी चावल बना रहे हो तो आपको बहुत जादा इस चीज का ख्याल रखना चाहिए कि एक दम ध तकन खोल दिया जाता है तो अगर आप बहुत अच्छे चावल चाहते हैं तो आप उसको बंद करके चूला दस मिनट के लिए छोड़ दस मिनट बात खोलेंगे तो आपके चावल बहुत खिले खिले होंगे अब इंशालला मैं आपको इसको सर्फ करके दिखाऊंगे यह ल आते हैं तो इसमें अरोमा नहीं आता इसमें टेस्ट अच्छा होता है लेकिन शकल सही नहीं होती तो मैंने इसमें बहुत से चीज़ें एड की तो उसके बाद यह इतनी अच्छी बनने लगी है कि लो जो भी खाता है वो बार बार फ़र्माईश करता है तो इंशालला आप अब भी बनाएं और इंज्वाय करें उमीद है कि आप वे रसेपी पसंद आई होगी पसंद आए तो लाइक का बटन दबाएए शेयर कीजिए कॉमेंट्स कीजिए बनाएं और फिर मुझे जरूर बताएं कि आपने कैसी बनी इंशाला फिर मिलेंगे नेक्स वीडियो के साथ अनला है अनला है